दोस्तों, अभी एक न्यूज़ हर जगह पे चल रहा है कि UPI यानी कि Unified Payment Interface, जिसे यूज़ करके हम लोग हर रोज़ कहीं ना कहीं पे पेमेंट करते हैं और वो भी बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज के, जो कि आप मल्टीपल ऐप्स में करते हैं, जैसे कि Google pay हो गया, Phone pe, Icici बैंक का आई mobile pay, Paytm, ये जो ऐप्स होती है जिनके अंदर हम UPI को यूज़ कर पाते हैं और बिना कोई एक्स्ट्रा चार्ज दिए ट्रांजेक्शन करते हैं। अभी इस पे भी चार्ज लगने वाला है। ये जो न्यूज़ कुछ दिनों से फैल रहा है, इसमें कितना सच्चाई है आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप बिना किसी देरी के इस वीडियो पे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी पिछले कुछ सालों से इंडिया में कैशलेस ट्रांजैक्शंस को बढ़ावा देने में UPI का जो रोल है वो रियली अप्रिसिएबल है, क्योंकि इसका रिजल्ट हमें कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है कि पूरी वर्ल्ड में जो रियल टाइम में डिजिटल ट्रांजैक्शंस होती है उनमें अराउंड 43% सिर्फ और सिर्फ इंडिया में होती है। यानी कि आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि UPI का जो यूजर बेस है वो कितना बड़ा है। और ये अब सिर्फ इंडिया में ही नहीं, इंडिया के बाहर भी काफ़ी कंट्रीज़ में इसके ऊपर काम चल रहा है और फ्यूचर में भी बहुत सी कंट्रीज़ ऐसी है जो कि इसे अडॉप्ट करने वाले हैं। सबसे पहले तो एशिया में इंडिया के जो कुछ नेबरिंग कंट्रीज है वो, फिर इसके बाद यूरोप में यूके और कुछ अफ्रीकन कंट्रीज में भी ये फ्यूचर में यूज होने वाला है। तो इससे आपको ये पता लग रहा होगा कि ये कितना सिक्योर है। एंड अपार्ट फ्रॉम that ये काफ़ी यूजर फ्रेंडली भी है, जैसे कि बड़े बुजुर्ग भी इसे आसानी से यूज कर सकते हैं। और अगर हम इंडिया की स्टेट्स के बारे में बात करते हैं तो रूरल एरियाज में भी छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी हर दुकानों पे आपको UPI का क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा। और मेरे हिसाब से तो करीब पिचानवे फीसद जो ये दुकानें हैं ये आपको UPI एक्सेप्ट करते हुए मिल जाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि जो न्यूज़ है कि UPI ट्रांजैक्शंस के ऊपर आपको एक्स्ट्रा चार्जेस लगने वाले हैं, ये सरासर fake news है। और इसके प्रूफ के लिए मैं आपको कुछ यहाँ पे आर्टिकल्स दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आरबीआई का जारी किया हुआ भी एक रिपोर्ट दिखाना चाहता हूँ, जहाँ पे आप साफ तौर से पढ़ सकते हो कि UPI आगे भी इस तरीके से बिना कोई एक्स्ट्रा चार्जेस के आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेटेस्ट डेट भी मेंशन है। वैसे अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो चीज़ लोगों के दिमाग में आई है ये कहाँ से आई है। तो बात यह है कि अभी कुछ महीनों से एक बहुत ही फेमस पेमेंट करने के लिए जो एप्लीकेशन है Phone pe, जिसका पेरेंट कंपनी फ्लिपकार्ट है, उसके अंदर रिचार्ज वगैरह करने के टाइम पे आपको एक्स्ट्रा एक दो रुपया जो चार्जेस है वो देना पड़ रहा है। और इसके अलावा जो Paytm है वहाँ पे भी कई जगहों पे आपको एक्स्ट्रा टैक्सेस देखने को मिल रही है। और इस चीज़ के वजह से जो कि वो कंपनीज खुद के सर्विसेज की जो चार्जेस है वो एक्स्ट्रा लोगों से ले रही है, इससे लोगों ने ये सोचा कि आगे जो UPI है वहाँ पे भी हमें एक्स्ट्रा चार्जेस देनी पड़ेगी। और आपको तो पता होगा कि ऐसी जो न्यूज़ होती है इन्हें फैलने में कितना टाइम लगता है। और सोशल मीडिया में भी बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स बिना कोई रिसर्च, बिना कोई ऑफिशियल नोटिस आए इन चीज़ों पे फटाफट से पोस्ट, वीडियो ये सब चीज़ें पब्लिश कर दे रहे हैं, जिससे कि जो fake news है इसे और भी ज़्यादा बढ़ावा मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से ये थे कुछ रीज़न जिनके वजह से हमें ये न्यूज़ सर्कुलेट हुआ देखने को मिल रहा था। और अभी क्योंकि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के द्वारा ये क्लैरिफाई किया जा चुका है कि फिलहाल के लिए UPI के ट्रांजैक्शंस के ऊपर आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो बस ये था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि आपको आगे भी ऐसी वीडियोस देखने को मिलते रहे।